Good morning guys. Last video में हमने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और rights of council of ministers के बारे में डिस्कस किया था। आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जुडिशरी। जैसा कि हमने चैप्टर के स्टार्ट में डिस्कस किया था, there are three organ of the Indian government, first legislature, executive and judiciary. उसमें से हमने लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के बारे में डिस्कस कर लिया है। अब नेक्स्ट है गवर्नमेंट का तीसरा ऑर्गन, और वो कौन सा है? जुडिशरी। तो जुडिशरी के अंदर सबसे फर्स्ट जो आता है वो आता है सुप्रीम कोर्ट। सबसे पहले डिस्कस करेंगे formation of the supreme court. Supreme court कैसे बना है और उसमें कितने जजेस होते हैं। नंबर ऑफ जजेस इन the beginning means जब कॉन्स्टिट्यूशन जब लिखा गया तो उसमें मेंशन किया गया था कि इंडिया के लिए एक चीफ जस्टिस होंगे और उसके साथ में सेवन अदर जजेस होंगे। क्या मेंशन किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में कि सुप्रीम कोर्ट में एक चीफ जस्टिस और उसके साथ में सेवन अदर जजेस होंगे। लेकिन साथ में यह भी मेंशन किया गया था सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड किसी भी प्रकार का कोई चेंजेस करना है, सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड में चेंजेस में जैसे नंबर ऑफ जजेस में कोई चेंज करना है, सुप्रीम कोर्ट का जो क्राइटेरिया है उसमें कोई चेंज करना है, सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनकी सैलरीज में कोई चेंज करना है, तो ये सारी पावर जो है वो इंडिया की पार्लियामेंट को दी गई थी। तो स्टार्टिंग में सुप्रीम कोर्ट में एक चीफ जस्टिस और साथ में सेवन अदर जजेस थे, लेकिन इसमें किसी भी तरह का कोई चेंज करने की पावर जो है वो इंडिया की पार्लियामेंट को दी गई थी। 2008 में 2008 में इंडिया की पार्लियामेंट जो है उसने सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड कई इंपॉर्टेंट डिसीजन जो थे उसमें लिए, और उस डिसीजन के तहत सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस जो है, नंबर ऑफ जजेस जो है उसमें चेंज कर दिया। 2008 के बाद में अब सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस जो है वो वन प्लस थर्टी हैं। वन प्लस थर्टी मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वन यानी कि एक chief justice of supreme court और उसके साथ में थर्टी अदर, इस तरह से प्रेजेंट में सुप्रीम कोर्ट में थर्टी वन जजेस हो सकते हैं। इसको आप वन प्लस थर्टी कहोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि एक जो हो गया वो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस और दूसरे जो है वो थर्टी अदर जजेस। इस तरह से 2008 के बाद में सुप्रीम कोर्ट में थर्टी वन जजेस हो सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट। ये हमने प्रेसिडेंट जब पढ़ा तब हमने डिस्कस किया था कि प्रेसिडेंट के पास में ये पावर है कि वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करता है। तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को इंडिया का जो प्रेसिडेंट है वो अपॉइंट करता है। लेकिन अगर रियल में देखा जाए तो हमने लास्ट वीडियो में भी हमने पढ़ा था जब पावर ऑफ कैबिनेट हमने डिस्कस की थी, तो सुप्रीम कोर्ट के जज को अपॉइंट करने के टाइम पर प्रेसिडेंट जो है वो कैबिनेट से इसके लिए एडवाइस लेता है। कैबिनेट से डिस्कस करने के बाद ही सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करता है। प्रेजेंट में सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए एक कॉलेजियम सिस्टम बनाया गया है, ठीक लगा ना इसको। प्रेजेंट में जो प्रेसिडेंट है उनके वर्कलोड को कम करने के लिए अब सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करने के लिए कॉलेजियम सिस्टम बनाया जाता है। कॉलेजियम सिस्टम में क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस जो हैं उनके अपॉइंटमेंट से रिलेटेड कुछ नाम जो है वो सजेस्ट किए जाते हैं। According to this group consist of Chief Justice of Supreme Court and four senior most जजेस propose the name of जजेस of the President and the President appoint the जजेस for the propose list of names. मतलब कॉलेजियम सिस्टम जो है जिसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और चार सीनियर जज जो हैं वो मिलकर प्रेसिडेंट को कुछ नाम जो है वो सजेस्ट करते हैं और वो प्रेसिडेंट जो है वह उन्हीं नामों में से किसी को सुप्रीम कोर्ट के जजेस के रूप में अपॉइंट करते हैं। अगला है क्वालिफिकेशन ऑफ जजेस। अगर किसी पर्सन को सुप्रीम कोर्ट के जज के रूप में अपॉइंट करना है तो उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। फर्स्ट है ही और she should be citizen of India. अगला है he should have worked as a जज इन हाई कोर्ट और टू और more than two courts of for a continuous period of minimum five year, और ही और she should be an advocate in high court. इसको हम वन बाय वन ही डिस्कस करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। पहला तो हो गया हमारा ही और she should be citizen of India. दूसरी क्वालिफिकेशन है वह व्यक्ति किसी भी हाई कोर्ट में, वह व्यक्ति एक या एक से अधिक हाई कोर्ट में कम से कम रेगुलर फाइव ईयर तक एज ए जज की पोस्ट पर काम कर चुका हो। फिर से समझना इसको, सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए क्वालिफिकेशन है कि वह व्यक्ति एक या एक से अधिक हाई कोर्ट में रेगुलर फाइव ईयर तक एज ए जज काम कर चुका हो तो वो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट का जज बन सकता है। अगली क्वालिफिकेशन है वह पर्सन किसी भी हाई कोर्ट में या किसी भी कोर्ट में रेगुलर टेन ईयर तक उसने एज ए एडवोकेट वहां काम करा, करा हो। एडवोकेट मतलब लॉयर, वकील जिसको कहा जाता है, कि कम से कम टेन ईयर तक रेगुलर किसी हाई कोर्ट या किसी अदर कोर्ट में उसने एज ए एडवोकेट काम किया हो तो उस व्यक्ति को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जा सकता है। अगला है ही और she should be a expert of opinion of the president. अगर वो व्यक्ति प्रेसिडेंट के ओपिनियन में लॉ का एक्सपर्ट है, कानून का एक्सपर्ट है, तो भी प्रेसिडेंट उसको सुप्रीम कोर्ट के जज के रूप में अपॉइंट कर सकता है। एग्जीक्यूटिव एंड इम्पीचमेंट, Very very important topic है ये। अब नॉर्मली सुप्रीम कोर्ट का जो जज जो होता है वो 65 ईयर तक अपनी पोस्ट पर रहता है। ठीक लगाना इसको। सुप्रीम कोर्ट का जज जो है वो 65 ईयर तक अपनी पोस्ट पर रहता है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट का जज 65 ईयर की एज तक जज बना रह सकता है। लेकिन उससे पहले भी अगर वो रिजाइन देना चाहे तो वह अपने पोस्ट से रिजाइन दे सकता है। उसका जो टाइम पीरियड है उसके कंप्लीटेशन से पहले भी सुप्रीम कोर्ट का जज जो है वो रिटायर हो सकता है। कैसे? रिजाइनेशन लेटर देकर। अब क्या पार्लियामेंट उसको उसकी पोस्ट से रिमूव कर सकती है? हाँ, अगर सुप्रीम कोर्ट का जो जज है जो मिसकंडक्ट करता है या इनकेपेबिलिटी पाई जाती है, सुप्रीम कोर्ट का जज अगर मिसकंडक्ट करता है, इनकेपेबिलिटी पाई जाती है या कॉन्स्टिट्यूशन का एक्सप्लोइटेशन करता है, तो उस कंडीशन में पार्लियामेंट के पास में ये पावर है कि वो इम्पीचमेंट प्रोसेस के थ्रू उस सुप्रीम कोर्ट के जज को हटा सकती है। अब हटाने की प्रोसेस क्या है? अगर पार्लियामेंट के दोनों हाउस टू थर्ड मेजोरिटी से इम्पीचमेंट बिल पास कर दे तो इंडिया का जो प्रेसिडेंट जो है उसकी एडवाइस से या उसके ऑर्डर से सुप्रीम कोर्ट का जो जज है उसको हटाया जा सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट को जज को हटाने की प्रोसेस क्या कहलाती है? इम्पीचमेंट की प्रोसेस। इम्पीचमेंट की प्रोसेस में क्या करना है? अगर वह मिसकंडक्ट करता है या उसमें इनकेपेबिलिटी पाई जाती है या वह कॉन्स्टिट्यूशन का एक्सप्लोइटेशन करता है तो उस कंडीशन में पार्लियामेंट के किसी भी एक हाउस में इम्पीचमेंट बिल प्रेजेंट किया जाता है। जब वह टू थर्ड मेजोरिटी से पास हो जाता है तो दूसरे हाउस में भेजा जाता है। जब दोनों हाउसेज उस इम्पीचमेंट बिल को टू थर्ड मेजोरिटी से अप्रूव कर दे तो फिर प्रेसिडेंट के ऑर्डर से सुप्रीम कोर्ट के उस जज को रिमूव किया जा सकता है। Salary allowance and other facilities. Salaries की बात कर रहे थे हमने लास्ट वीडियो में, किसी वीडियो में मैंने कहा था आपको सबकी सैलरी लिख लेनी है। अगर नहीं लिखी है तो आज की इस वीडियो जो है उसमें मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिख के दे देता हूँ, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। हालांकि जो चीफ जस्टिस जो है या जितने भी हमारे ऑफिसर्स हैं जिसको इंडिया की पार्लियामेंट के सैलरीज में चेंजेस किए 2016-17 में वो जो चेंजेस हुए, सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है उसकी सैलरी पहले 90,000 थी, वन लाख थी, सॉरी वन लाख थी, लेकिन उसको अभी टू लाख और एटी थाउजेंड कर दिया है। उसके अलावा दूसरे जजेस की सैलरी में भी चेंजेस हुए, वो सारे आप वहाँ से नोट डाउन कर लेना। तो सैलरीज के अलावा उनको अलाउंस यानी कि जो भत्ते मिलते हैं, उसके अलावा उनको कई सारी फैसिलिटीज जो होती है वो प्रोवाइड की हुई है, जैसे रेसिडेंस की हैं, व्हीकल की हैं और, और भी बहुत सारी जो फैसिलिटीज। मीन्स the जज have been provided freedom from the criticism, criticism regarding their working and decision. मतलब सुप्रीम कोर्ट के जज के द्वारा जो भी डिसीजन लिए जाते हैं या जो भी वर्क किया जाता है, कोई भी व्यक्ति उसको क्रिटिसाइज नहीं कर सकता है।
मतलब सुप्रीम कोर्ट के जज रहते हैं, उसने जो भी डिसीजन लिए हैं या जो वर्क किया है उसको हम क्रिटिसाइज नहीं कर सकते, उसके लिए वो फ्री हैं। तो ये है quittances. Headquarter of Supreme Court, article 130 के अलावा अकॉर्डिंग इंडिया का जो सुप्रीम कोर्ट है उसका हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पर है? दिल्ली में। ठीक लगा देना। तो सुप्रीम कोर्ट कहाँ पर है? दिल्ली के अंदर। रेस्ट्रिक्शन ऑन जजेस, जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो हैं उनके ऊपर कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगे हुए हैं, पाबंदियां लगी हुई हैं। एक बार अगर कोई व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट के जज की पोस्ट से रिटायर हो जाता है तो उसके बाद में वो इंडिया के किसी भी कोर्ट में या किसी भी गवर्नमेंट ऑफिसर के सामने प्रैक्टिस नहीं कर सकता है। मतलब अगर कोई व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हो जाता है तो वो इंडिया के किसी भी कोर्ट में प्रैक्टिस नहीं कर सकता है और न ही किसी ऑफिसर के सामने प्रैक्टिस कर सकता है।